अप्पय दिक्षित कृत अधा भावन ओपनिशत भाष्य ओम से कृष्णाय परमात्मने नामा ओम श्री चक्रा राधनम स्थूलम निंजते भावनांत राथ यस्यां व्याख्यास्यते सेयं भावन ओपनिशन्मया अप्पय दिक्षिति मंगलाचन कर रहे हैं भई ये भावनों ओपनिशत कर क्या रहा है इसका संचेप में कहा दे रहे हैं ये भावनों ओपनिशत को उद्देश है श्री चक्र की जो बाईव पूजा और श्री चक्र जो अंतर पूजा, अंतर या, दोलों की निंदा करना कि अंतर पूजा में भी क्वचित बाहिस अपेक्षाता है पहले तिर पुरो प्रिशद में आया था इसलिए पराव उपासना जो उन रुपन भावना प्रदार, मानस बात रुपना ये सब बाहिर, लगबग अपेक्षा ह abra квष ऑर प्रवितिकार ने कही Какा प्रणज कर दिया —सपर्श करो बोल दिया सपर्षद में करें, मानफश करो लिए घ्ल्वरोज भी हात, पहर सेहिए, को भी हिला करके सपर्श करना मान परशद पर्श यह तो किया जा सकता है जिस योग नित्रा में प्या करते हैं दैना आंग उठा देखो आंग खोल के देखेंगे क्या वान मन से यह इस पर्षवी के जिए मन से पर्षवी करो उस अंग को पुर्ण भावन में हो सकती इसे अत्यंत निर्पेक्ष बाय किसी भी प्रकार की क्रिया कलाप के विना पुर्ण रुपेण मानस धावना एक तरसे क्या है गदिया श्री शक्राराजनम स्थूलम जो श्री शक्र की आराजना करने की स्थूल प्रक्रिया है और सुक्ष प्रक्रिया है उन दोनों को स्थूल यह उक्लक्षने बहिर्यागों के स्थूल, सुक्ष्मों के अंतरियाग, इन दोनों को निंजते कैसे निंदा कर रहे हैं? भावनांतराद, भावनांतर के विधान करने से भावनांतर को ने पराद? पहले भी कह चुके हैं, तीन होता है हमेशा स्थूल, सुक्ष्म, परावपासन उसे भी काई की, वाच की, मानस की ये बात काई चुक है वो थब ध्यान में रखना जो पूर में बास कर रहा है बास कर ने कहा है उनकी निंदा करते हुए इन जो भावनांतर विधान करने से उनकी निंदा ज्यापन हुआ जिस पर मैं व्याख्या करने जा रहा हूँ सेयम भावनों प्रशद मया व्याख्या स्यत है वा यह जो भावनों प्रशद है जिसमें भावनांतर विधान करती हुए स्थू सुक्षशित आराज रख निंदा की गई है ऐसी वा यह जो भावनों प्रशद है उसको मेरी द्वारा व्याख्यान किया जाता है अत्र खलू परमकार्ण भूता शक्ति अत्र खलू परमकार्ण भूता शक्ति ही श्री गुरुर अनन्या इती पहला वक्य क्या यहां? गुरु कोई शक्ति सधिन कर दिया, सर्वकार्ण भूता शक्ति कर दिया, गुरु रेवा सर्वकार्ण भूता शक्ति, उसकोई लेके कह रहें, ये परमकार्ण भूता शक्ति क्या है, श्री गुरु से अनन्याईती, अनन्या कर दिया, फिर का नवशक्ति मयम श्री चक्रम, नवरंद रूप देह अनन्यद। और नवशक्ति में ये श्रीचकर है और वह श्रीचकर रूपा जो परमकारण गुदाशक्ति श्रीचकर रूपा है श्रीचकर रूपा है गुरु है गुरु है गुरु है इस नवरंद रूपा देह है इस प्रकार्श परस्पर एक दूसरे अनन्य इति चैवं माधी निरुपण येर। एसल अनन्य ऐसे निरुपण के द्वारा क्या कारेया अन्यत्ता भाव नारूपं श्रीचक्रुपासन क्रमं अविक्ञाय अन्याच्य प्रशदा स्थूलं वाहियंच श्रीचक्रुपासनम् एव अवितमिती बिंदु तिरिकोण इत्यादी श्लोकान रोदेना केच छिरक्रम विलेख्य अपासते तेत मंद बुद्धयो अनाद घरात अध्यात्र शास्त्रा ये वितमत भी सुत्राव उपेक्षनिया अव भवन्ती। उनको कह रहे हैं जो इस भावनों प्रशद को भी स्थूल पूजा पर घटाओना चा अंत तक्य वाक्य के द्वारा आधी निरुपण के द्वार क्या किया अन्यता भावना रोपम अन्य प्रकार का एक भावना रोपा श्री चक्रिक उपासना को ही विधान क्या गया है यहां इस बात को अविक्या है इस बात को न समझते हुए और कहना क्या चाने वोलो अन्य इस उप्रशद के द्वारा स्थूलम भायन चा, स्थूल और वह भी भाय, श्री चक्र उपासना का ही अभिदान अभी तम, किसाथ रहे बोल रहे हैं, बिंदु चक्रे नित्या श्लोका नो रो देना, वो श्लोक है, इसे अभिना गुप्तादी का होगा, मंदादी का निल का ह हुआ, उन श्लोकों के आधार पर रोका रहे हैं, केचिद जो है, इतना ही नहीं, कुछ और भी अतिमंद पुद्धि वाले ऐसे भी हैं, जो क्या करते हैं, श्री चक्र को लिखते हैं, विलिख्या, अतिमंद पुद्धि वालों का खाह में ये, लिख करके उपासते, ते त मंद पुद्धियों, ये सब क्या हैं, मंद पुद्धि वाले भावना नहीं कर बाते हैं, तो क्या करें, उनको बाहर बनानी पड़ती है, लिख करके, ये अपने अपने अखरी देंगे, सोना चांदी, ये असफटिक किसी भी चीज़ का, अना घ्राता, अध्यात्म शात्र उन्होंने अध्यात्म शात्र सुंगा भी नहीं, सुंगा नहीं करता हुदा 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 मने सुना भी नहीं वो ऐसे व्याख्यान कर रहे हैं एंट उनकी व्याख्यानों के चक्र में आप इवेक की लोग ना पढ़ें इसलिए उनकी व्याख्यानों को उनकी विचारों को यह विद्वद भी ही सुत्र नाम उपेक्षा नियाए बवन्ती यहाँ जविद्वानों के द्वारा उनकी व्याख्यानों को उपेक्षा अवश्य करनी चाहिए कुता आओ कुन से श्री चक्र पूजन प्रकार अनबिग्यत्वान कुता के बाद कौम है इसलिए क्यों यह तु क्या है यह तु यही है कि वेलव वास्तों में उप्रिषदों में कहा हुआ श्री चक्र पूजन की प्रकार को सही सही जानते ही नहीं है वाईदिक इसको बार बार कहते है वाईदिक श्री चक्र पासन अलग चीज़ है और यह लोग कर रहे हैं धोंग अलग चीज़ है वही थे पुषद आव पुषदों में कहा हुआ, यह श्री चक्रे पुजा है यह अलग इन्हों ने स्थूल पुजा का वरणन किया है, पता है ने 64 पुचार के पुषद में आया था, यह शोड़ शुपचार भी आया, मानस पुजा में भी, यह भी पुजा है लहीं जो भी अलग है, इनकी प्रक्रिया अलग है, यह प्रयोग करने की तरीका अलग है, और जो लोग कर रहे हैं, बिल्कुल अलग कर रहे हैं, वो धोंग है इस तरह से, गलत, तांत्री पदिशा करते हैं, इसे भी का दिया, कि वो उसी प्रकार से है, क्यों कारण है तुदे रहे हैं, क की आपने कैसे नहीं ले ले लिया इसी में एक वाक्टि में बता दियना द्वाइट और हो भावनाम श्रीचक्र पूजनाम ज्ञाता ऑर गें इस्त्रिपूट्टि के अधे भावना करना इवास्तों में स्री चक्र पूचन का दिया अब तो पाई पूचा के से करवा तो भेल भावना की जुरूरते इती कंठरवेन भेतां शुर्ति अपनी जबान से शब्दों से स्पष्ठ बोल रही है एवाम विस्पष्ठम अभीदम अभी भावनात्तं पूचनं अकुरुवंदो इस प्रकार से अत्यंत स्पष्ठ रूपे न खहा हुआ भावनात्त पूचन को न करते हुई दुर्बल प्रमानांत राश्रेने न दुर्बल कोई किसी विद्वान ने कहा दिया मन्दादी कारियों के लिए उसी को प्रमान मान बैठे दुर्बल दूसरे प्रमानों को आश्रे करते वे घुनवद विलिक्या काम्यार्थ मोह समुद्रे स्वयम मज्जन्त अन्यान मज्जय यंतस्च स्वयम तो डूब रहे हैं दूसरों को डूबाते वे अपसे सारे आयो विर्थ गमा दे रहे हैं कैसा कर रहे हैं वो कद घुन के समान कर जा घुनाक्षर अन्या एक न्याय है आपने लकडियों में देखा होगा एक कीडा पढ़ जाता है लकडी गुन को काटउ यह रखा हैinkologist मताक्षर इसलडें कर वे लकडी है के वे लकडी क्राइब यह रुक cricket ख़ाते में मताइक कीडे के दवरा बनाए उसा सुऩाता है लिक भी क्या कर रहे हैं कोई लखडी में, कोई सोना में, कोई चांदी में, कोई किसी में और नए तो पेपर पेंसिल से स्रीयत्र को बना रहे है गुणाक्षर नियाय के समान का दिया इनुने गुणवाद विलिख्या काम्यार्थ मोह समुद्रे कामना, अर्थ और मोहरुपी समुद्र में डूबे हुए है सब के सब स्वयम मज्यन्तो, स्वयम डूबते हुए और अन्यान मज्यन्तस्च अन्यों को डूबाते हुए सारी आयो व्यर्थ गमा दे रहे ता आयूशर हो ने यदि यत्र ब्राम्यात्या अस्ट शक्तिया शोडश शक्तियास्चा कामादिभ्या प्रतिव्यादिभ्यास्चा अन्या उक्ता हा तदा तद भायस थूल श्री चक्रोपासनम उपनिशत प्रमाण कमिती तद कर्तुम रूंती नतू तदा उक्ता हा यदि ऐसे कहा होता तो आपका कहना ठीक दाम आपके तरिके समचलते विगर यदि यहाँ पर भी ब्रामी आदी देवास्ट शक्तियों को सोडश जोह दित्याओं को काम आदी देवताओं को प्रतिवियादी तत्वों को अन्नी अन्नी करके कहे हुए होते तब तो तब आपके द्वरा कहुआ तेना आपके द्वरा कहुआ बाई जो स्थूल उपासना थी वह उपशल प्रमान सिध्ध है इस बात को और उसके उसार करता न करना चाहिए ततकर तुम रंती तब तो वह इसे करना भी चाहिए मैं कहा देता लेकिन नततू तथा उपता यह रही तो आप अपर इसे नहीं कहा, बाईलों लेकिन देवतों गों, देवताओं को, नाडियों को और आपके जो अंगों को विन शरीर के अवयों को भी सब का अभेद करने बोल रहे हैं तो यहां इनकी सब भेद दवार है नहीं कहीं भी बलकि सारे चिजों का अभेद करके सब को आपके ललिता शुरुप है यहां नित्यान अतर शुरुप है, उसमें विले करने बोल रहे हैं नचा अभ्यंद्रम सब देवत्ता भावन आत्म का अराधनम कर आपके अर भीतर में कोई सब देवता की भावने करन रहे हैं चलो बहार सब नहीं है, भीतर सब लेलो, कल प्रतिकोपासन में आप मूर्ती में इश्क्य की भावना कर देते हैं देते शरीर में आप श्रिस्ट्रिके भावना कर रहे हैं देधताउं कि भावना कर रहे हैं ऐसा भी नहीं है यहां भीतर हमें किसी चीज साथ में अभेद करने का थाथ्रिया नहीं है उसो second street भावना कर देतो अभिदानातु तिंगिन सभी जगों में आध्यातिक तत्व परिवार, तत्व समुह, परिवार का तत्व समुह, आध्यातिक तत्व समुह, आध्यातिक तत्व परिवार, तत्व समुह, आध्यातिक तत्व समुह, आध्यातिक तत्व परिवार, तत्व समुह, इसके साथ जो करने के लिए कहा गया है देहो देवाले प्रोक्तो जीवो देव सदाशिवा तेजे धज्ञान निर्माल्यम स्वहं भावे न पूजये कि साफ साफ कहा है यहां पर भई देही देवाले है सत्य सायक आवा ने बहुत पहले एक छोटी सी पुस्तिका लिखी ती उसे लिखा से त्री टेम्पलस अव गौड ठीटेम्पलस अव गौड अंग्रेजी मुल्गानवाथा आवाला पंडे का मिला है इसलोग याद है भज्चु छोटे पर्वेज स्नूल शरीर एक मंदिर बहुड़ सूख शरीर दूसरा मंदिर है बहुड़़न का कारणशरीर थिसरा मंदिर है बगवबान का और इन तिनों मंदिरों से इन मंदिरों में रहने वलो भगवान तिनों से लग इसे मंदिर से लग होता है ना मूर्ती इसे मंदिर से ले जासे अंदर बार बिला सकते हैं उसको मंदिरी मूर्ती नहीं है, मूर्ती मंदर नहीं है मंदिर मूर्थी तो भिन वस्तु है और मंदिर में मूर्थी होती है ये भी वही करें यहाँ पर देव ही देवाल है देव तो मंदिर है इस मंदिर में रहने वाले आप क्या है जीवो देव सदाशिवा जीव ही देव है वही सदाशिव है इसलिए जो अज्ञान रुपी जो गंदगी है न इसको साफ करदो, निकाल दो, छोड़ दो तेजेद अज्ञान निरमाल्यम सुःहम भावेन पूजयेद वही मैं हो इसलाईसро भावन गरेब पूजया है अम ब्रम्मास्मी अम ब्रम्मास्मी शोहम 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 यही वास्त में पूजा है इत्युक्त प्रकार का पूजन मेव इवक्षित वग्यम्यते इस प्रकार से कहो पूजा कोई यहां इस भावनों प्रशन इवक्षिते ऐसे मालम होता है अत्रिवन सती सगुण मूर्थि ध्यानात्म का उपासन स्यापी अनवकाशां इसरे जब सगुण मूर्थि ध्यान रूपा उपासना का विजवा अवकाशी नहीं है तो स्थोल मूर्थि की कासद पा बायु पुजा करो इसनी अंतरका कहीं मुच गन्या ये नहीं वह रेखा मेरवादि मयस्या श्री चक्रप्रती को पासनस्या अनवकाशी तिस्थिताम इसे रेखा मही हो चै मेरू मही हो चै मध्यपृष्ठ तिनों ले ले देखिए भूपृष्ठ भूपृष्ठ कै रेखा मही हो गया तो अर दो मध्यप्रिष्ट और मीरविट्ष देखा और मीरे को मतल पीच को भी ले लेना है जरह एक हाम ही हो गया चिप्टराद तक भू प्रिष्ट मेरू मेरव मैं हो गया नीची सुपरते असल पर हरे का और उंचा उंचा करते जाना और मध्य प्रिष्ट में जो चार असर हैं चतुर असर और जो वले हैं वो दो भूप्रिष्ट रहते हैं फिर बाकी मात्र को उंचा करते हैं जाएंगी मध्य प्रिष्ट पर उसको मध्य प्रिष्ट काईएंगी तीन, तीन, छे तो भूप्रिष्ट हो गया, बाकी जो उपर वाला है, ने दो तो हो गया, तीन में एक हो गया, चक्रसर एक माने जाता है, तीन वले उंको एक माने जाता है, ये दो हो गया आवरन, दो आवरन अपका भूप्रिष्ट गएगा, बाकी साथ आवरन उपर हो गया उसको मध्य प्रिष्ट का तो और प्रतिक को आप उठाते वजा रहे हैं, उम्य प्रिष्ट का तो इन सब का यहाँ कोई आवकाशी नहीं है, जब सुक्षमा अंतर उपासना ही निशेद हो गया, तो स्थूल बाय रेखा दी विशिष्ट मेरवादी विशिष्ट उपासना, आप तो स्थूल प्रसंगी नहीं है प्रतिको आपसना ह EKAT, किमटग नियाए में यही बलते हैं, अरि यही जब सो इस इक का अवसर नहीं नहीं इस प्रकार बुलेका नाम ही कहीं मुतिग जयांए जया है, रखा मेरबादयम इस vår श्री चक्र परती को पास रस्य अनवगाशीति सित्य तो गे चिच्चेतात परतीको पास कहा, स्वेशं प्रभलं मंत्र शास्त्र प्राविन्यम मध्र कृतार्ताम मन्यनते फिर भी लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं अपनी बात की पुष्टी में कहीं न कहीं कोई न कोई उपरिशन मंत्र उत्र सब पकड़ के लाते हैं यह हो रहा आजकर हर संप्रदाय वाले चैनास्तिक भी क्यों नो हो भी हमारी बास शुर्थी सम्माद है वो भी चार स्वत्यां को उठा कर ला है और वो अपनी अर्थ कर रहा है उसके से अपनी इसाब से कोई करें के चित्व कुछ लोग ऐसे कर रहे हैं यह तक प्रतिकोपास का इस्रियंत्र के प्रतिकोपास नामें उनकी बड़ी आस्था है इसलिए वे लोग स्वेशाम अपनी बातों के लिए प्रबलम मंत्र शात्र प्राविणियम मत्वा अपने अंदर में मंत्र और शात्र के प्रविणिता को मान करके कृतारता मन्यनते हैं कृतारत मानते हैं लेकिन नतुते इती शुर्थी अंद्रमना जाननती के सानवे इन वे इśruti को जानते नहीं है या जानती में भी इसके उपएक शाकर परें क्या है श्रती उन्तमा ताज प्चिंता स्यान मद्यमम शात्र चिंतनम अधमा मंत्र चिंता स्यात तिर्थभ्धांत्य धमा धमा तिर्थभ्रामण अधम से अधम अधिकारी काए यह है मैत्री उपनिशद फिट संग्या इसमें 203 का एक सवाटो प्रश्चत वाले में फिट संग्या 203 मैत्री उपनिशद की है ग्विटिय अध्याय का यह आराया आपका उत्तमा मद्यम 21 वास्टो 321 नमबर लिख लें मैत्री उपनिशद 321 उत्तमा तत्व चिंता उत्तमम अधिकारी वह है जो तत्व चिंतन करने की योगिता रखता है इतनी मन में एका करता है विवेक वहरा के वगरा है जिसे कोई कामना आजी के विक्षेपनी कोई चिंता नहीं अहम ब्रह्मास के चिंतन कर निरंतर लगा रहने वाला उत्तम मधिकारी मनें ता है मध्यमम शास्त्रचिंतनम मध्यम हुआ है शास्त्र का अलमन करके चिंतन करने वाद शास्त्रचिंतन कर रहा है वीन प्रिकार दर्शन शास्त्र में लगावा है करम कानव कर रहा है अधमा मंत्रचिंता बिल्कुल कर्मकांडी है, अधमा मंत्र चिंता के कर्मकांडी है, मंत्र चिंतन करने में लगा हुआ है, मंत्र जपाजी में लगा हुआ रहता है, कर्म में लगा रहने वाला, और तीर्त भ्रांती, तीर्त में ब्रहमन करने वाला, बाधमा अधमा, अधम से दमें, इस बात को नहीं जानते शुर्प्केंद्रफ न जानते जानते शुर्प्केंद्रफ में लिप लुग हैं यह प्रेय प्रवपर सफ्मिंद्रफ नुद्रस ब्रस प्यवत प्योगा कोने तो मश्क्यां हैं अर्फ करने कि आतया कोась मोन्ज़न की लिए जानते